Hello friends, welcome back to my youtube channel friends, यहां पर रे question दिया का है x के power log y equal to 3 x y is equal to 30 हमें x और y का value find करना है, तो चली वीडियो को इस्टार्ट करते हैं तो देखिए सबसे पहले हम इन दोनों साइट हम log लेंगे तो हम यहां पर लिखेंगे log x के पावर log y is equal to log 3 ठीक है उसी तरह हम इसमें भी हम Log लेंगे तो लिखेंगे Log X, Y is equal to Log 30 ठीक है अब इसके बाद अब देखें यह Power आगे आजाएगा तो लिखेंगे Log, Log Y into Log X is equal to Log 3 अब देखिए यहाँ पर देखिए xy है तो इसको हम अलग अलग करेंगे तो हो जाएगा log x plus log y is equal to log 30 ठीक है अब देखिए एक चीज और मानेंगे लेट लेट क्या मानेंगे की log x is equal to हम मानते हैं a और log y बराबर मानते हैं b ठीक है तो इसके नुसार तो यहाँपर changing हो огром यहाँपर ab हो जएगा तो लिखेंगे ab is equal to log 3 और यहाँपर होगा a plus b is equal to log 30 ठीक है अब देखिए यहाँपर हम यहाँपर करते क्या हैं b को इधर लाते है b को इधर लाते हैं तो हो जएगा a is equal to log 30 माइनस b अब A का value है इसमें put कर देंगे तो A के जगह पर हम यह लिखेंगे तो लिखते हैं यहाँ पर log 30-b और bracket में यहाँ पर b बचा है तो b is equal to log 3 अब देखिए b का अंदर multiply कर देंगे तुझे का b log 30-b square is equal to log 3 ठीक है यह फिर हम इन दोनों को इदाल लाते हैं इन दोनों को इदाल लाते हैं तो यह minus में इदर आएगा plus में हो जाएगा लिकिंग b square और यह plus में इदर आएगा minus में हो जाएगा minus b log 30 ठीक है यह plus log 3 is equal to 0 अब इसका हमें क्या करना है factor निकलना है अब देखिए इसको फिर लिखते हैं लिखते हैं b square minus b अब देखिए लिखा है log 30 तो इसको हम लिख सकते हैं log 3 into 10 log 3 into 10 plus log 3 is equal to 0 फिर इसके बाद लिखते हैं b square minus b देखिए यह multiply में है तो इसको अलग अलग हम कर सकते हैं तो लिखेंगे log 3 plus log 10 plus log 3 is equal to 0 अब फिर लिखेंगे b square minus अब देखेंगे इसका value 1 होता है और इसका value log 3 रहेगा तो b log 3 minus है तो minus हो जाएगा minus b हो जाएगा क्योंकि इसका value 1 होगा और 1 का b में multiply होगा तो आजाएगा b तो plus log 3 is equal to 0 अब देखेंगे इसमें से हम common लेंगे तो यहां से हम b common लेते हैं तो जाएगा b minus log 3 इसमें से minus 1 common लेते हैं तो जाएगा b minus log 3 is equal to 0 ठीक है अब देखेंगे दो bracket बनाएगे b minus log 3 और b minus 1 is equal to 0 दोनों 0 की equal में तो b minus log 3 is equal to 0 यानि कि B का value हो जाएगा log 3 ठीक है उसी तरह B minus 1 है B minus 1 is equal to 0 तो B equal to हो जाएगा 1 तो देखिए B का 2 value मिला एक log 3 एक 1 अब इसके बाद हम A का value निकालेंगे ठीक है A का value निकालेंगे तो हम जानते हैं कि A is equal to क्या था A is equal to था log 30 minus B log 30 minus B तो पहले अकर 1 रखेंगे तो A का value हो जाएगा log 30 minus 1 ठीक है अब जब A is equal to log 30 minus B अब B का value है log 3 तो A is equal to हो जाएगा देखिए इसको जब हमने solve किया था तो आया था log 3 minus 1 सरी plus 1 फिर minus B है तो लिकेंगे log minus में log 3 ये ये कट जाएगा बचे का 1 A is equal to हो जाएगा 1 ठीक है तो ये देखिए A का भी value मिल गया और B का value भी मिल गया अब हमें X और Y का value निकालना है तो चलिए हम निकालते हैं हम इसमें value put करेंगे तो यहाँ पर A है तो A का value सबसे पहले हम 1 रखते हैं तो log X equal to हो जाएगा 1 यहाँ पर base to 10 है तो X equal to होजाएगा 10 के power 1 तो यानिके value होजाएगा 10 ठीक है अब इसके बाद देखिए अब B का value रखते हैं B का B value 1 रखते हैं तो हो जाएगा log Y is equal to 1 यहाँ पर base 10 है तो Y equal to होजाएगा 10 के power 1 equal to 10 ठीक है अब इसके बाद log 3-1 रखेंगे A equal to तो यहाँ पर लिखेंगे log X is equal to log 30-1 ठीक है जिए बेश टू 10 है तो X equal to हो जाएगा 10 की पावर log 30-1 ठीक है उसी तरह हम Y के अबलू रखेंगे क्या है log Y equal to B है तो log Y is equal to कितना है log 3 तो यहाँ पर बेश 10 है तो Y equal to हो जाएगा 10 की पावर log 3 तो यही देखिए हमारा यह जो चारू दिये गया है यही हमारा right hand score है